Sbexam Classes में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं जेटेट की बात करेंगे। देखिए, जेटेट के लिए रहिए तैयार, अंतिम चरण में है संशोधित नियमावली। इस तरह का जो पेपर कटिंग है आप लोग बहुत बार देख चुके होंगे और देख देख करके अब देखने को मन नहीं कर रहा है। बात वास्तविक है, बार बार जेटेट आने वाला, जेटेट आने वाला, जेटेट आने वाला, इस तरह का पेपर कटिंग आप लोग बहुत बार देख चुके हैं। लेकिन जो पहले वाले जितने भी पेपर कटिंग आपने देखा था उनसे आज की जो पेपर कटिंग है वो अलग है। आज की जो न्यूज है वो अलग है। पहले लिखा रहता था शिक्षा विभाग के पास प्रस्ताव तैयार है, शिक्षा मंत्रालय ने सहमति दी, ऐसे शिक्षा विभाग, शिक्षा विभाग, शिक्षा विभाग। लेकिन शिक्षा विभाग के बाद भी कोई कोई विभाग होता है जहां से अनुमति लेनी होती होती है, स्वीकृति मिलने के बाद ही आगे की प्रोग्रेस होता है। तो देखिए, यहां पर मैं बात कर रहा हूं, पहले पढ़िए उसके बाद में। यदि आप झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा जेटेट में शामिल होना चाहते हैं तो इसके लिए तैयार रहिए। यह परीक्षा शीघ्र हो सकती है क्योंकि झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा नियमावली में हो रहे संशोधन पर कार्मिक विभाग को, कार्मिक विभाग की स्वीकृति मिल चुकी है। कार्मिक विभाग की स्वीकृति मिल चुकी है। इसको ऐसे समझिएगा, सबसे पहले शिक्षा विभाग प्रस्ताव तैयार करती है, शिक्षा विभाग के बाद विधि और वित्त के पास जाता है, यहां पर भी स्वीकृति मिल गया, यहां से जाता है कार्मिक के पास। तीसरा स्टेज में कार्मिक ने भी अपनी स्वीकृति दे दी, तो अब जाएगा कैबिनेट में और उसके बाद एग्जाम का नोटिफिकेशन निकलेगा। और पहले क्या आप देखते थे कि शिक्षा विभाग रेस है, शिक्षा विभाग रेस है, लेकिन अब शिक्षा विभाग से फाइल आगे होकर के दो स्टेप आगे हो चुका है, मतलब अंतिम चरण में है। अब अंतिम चरण में है, अब एग्जाम होगी। तो अब क्या करना है आप, आप लोगों को, अब आप लोगों को क्या करना है, तैयारी में लग जाना है। जेटेट के लिए रहिए तैयार, तैयार आपको रहना है, क्योंकि जो इस बार जेटेट होने वाला है वो इंटर लेवल और ग्रेजुएशन लेवल का होगा। पहले होता था मैट्रिक और इंटर लेवल का। तो प्रश्न कठिन आएंगे और यदि अभी से तैयारी करके आप नहीं रहेंगे तो एग्जाम हॉल में माथा पकड़ करके आना होगा। आप ऐसे समझिए, जो पहले मैट्रिक लेवल और इंटर लेवल का होता था, उसमें से क्या सबका सब पास करते थे? नहीं पास करते थे। 20 से 25 परसेंट पास करने का आंकड़ा है, 20 से 25 परसेंट हंड्रेड में जितने लोग बीएड पास कर गए, डीएलएड पास कर गए, जेटेट का फॉर्म फिलअप किए, सब लोग जेटेट पास नहीं कर पा रहे हैं। 2012 का रिजल्ट देखिए, 2016 का रिजल्ट देखिए, और इस बार भी सभी लोग पास नहीं करेंगे। जो लोग अभी से तैयारी नहीं करेंगे पास नहीं करेंगे, क्योंकि ये कोई दो चार दिन की चटनी नहीं है जो पीसा और पी गया। इसके लिए अभी से आपको प्रिपेयर होना पड़ेगा। तो जहां से भी आप तैयारी करें, लेकिन अभी से तैयारी करने शुरू कर दीजिए। किताब खरीदिए, नोट्स बनाइए, तैयारी करिए। यदि आप घर बैठे तैयारी हमारे टीम के द्वारा करना चाहते हैं, घर बैठे, कहीं आना जाना नहीं है, घर बैठे तैयारी करिए। गांव देहात के हैं, महिला हैं, आपके पास समय नहीं है, बिजनेस भी करते हैं, पढ़ाई करके अपना जॉब भी लेना चाहते हैं, तो आप घर बैठे तैयारी कर सकते हैं। जब समय मिले आप स्टडी करिए समय के अनुसार। तो हम लोग घर बैठे तैयारी करवाते हैं, हमारी टीम तैयारी करने में लगी हुई है, तो आप हमारे साथ जुड़ करके तैयारी कर सकते हैं। तैयारी करने के लिए हम आपको कुछ नंबर्स दे रहे हैं। ये हमारे ऑफिस का नंबर है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इस पर कॉल करिए या फिर व्हाट्सएप पर मैसेज करिए nine one four double two three one three two six अथवा nine one four two five five zero five four nine. यदि इन दोनों में भी नहीं लगता है तो हम आपको तीसरा नंबर दे रहे हैं, इसका स्क्रीनशॉट पहले ले लीजिए, ठीक है। यदि बिजी आ रहा है तो eight double zero two five one five seven four eight या nine one four two four six three three five four, ये हमारा ऑफिस का हेल्प नंबर है जिस पर आप कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। अभी तक लगभग 6000 स्टूडेंट हमारे साथ ऑनलाइन जुड़ करके तैयारी कर रहे हैं। अब आपकी बारी है कि घर बैठे यदि तैयारी करना चाहते हैं, कम फी में तैयारी करना चाहते हैं, तो हमारे साथ जुड़ सकते हैं और तैयारी कर सकते हैं।
तो आज के लिए बस इतना ही। हम आपको ये कहने आए हैं कि अब तैयारी में लग जाइए, तैयारी शुरू करिए। हाँ, दूसरा तरीका है, या तो हमारा ऐप को डाउनलोड करिए। ये हमारा ऐप है S B exam app, S B exam app पीला कलर का दिखाई पड़ेगा, वहां पर भी हमारा कोर्स अवेलेबल है, वहां से भी आप परचेज कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, हम लोग फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Thank you, जय हिंद।